नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Mradubhashi न्यूज़ में और एक बार फिर से हम हाजिर हैं आप सभी के समक्ष और हमारे साथ मौजूद हैं आचार्य sanjay ji। sanjay ji, आपका बहुत स्वागत है।
जय माता दी, माता रानी आपको सुखी रखें।
तो जैसा कि आप जानते हैं कि आचार्य जी जो है laal kitab के बहुत अच्छे ज्ञाता हैं और laal kitab के ज़रिए कई सारे ऐसे उपाय और ऐसे छोटे-छोटे नुस्खे उनने बताए हैं जिससे कि हमारे दर्शकों को, हम हमारे देखने वालों को बहुत लाभ हुआ है। उसी कड़ी, उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज फिर आचार्य जी हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे और कुछ आपके सवाल जो आपके मन में थे, जो सोशल नेटवर्किंग साइट्स के माध्यम से हम तक पहुँचे हैं, वो सवाल आज हम आचार्य जी से करना चाहेंगे। आचार्य जी, बहुत सारे लोगों के मन में सवाल आया है सोशल नेटवर्किंग साइट्स के माध्यम से, हमारे पास लोगों के मैसेजेस आए हैं। आजकल जो है यूट्यूब और जो है सोशल नेटवर्किंग का ज़माना है, उसमें कई सारी एप्लीकेशंस ऐसी आ गई हैं, कई सारी ऐसी चीज़ें आ गई हैं जिसमें कि वो लोगों को शेयर की तरफ आकर्षित करती है, शेयर मार्केट की तरफ, क्योंकि लोगों को आजकल जो है शॉर्ट तरीके से जो है कम समय में ज़्यादा पैसे कमाने की ललक होती है और वो इस जो है इन इसमें आसानी से जो है इन्वॉल्व हो जाते हैं, शेयर मार्केट की तरफ हो जाते हैं, शेयर कहें सट्टा कहें, उस बाज़ार की तरफ जो है आकर्षित लोग हो जाते हैं। पर सौ में से दो लोग ऐसे होते हैं जिन्हें फ़ायदा होता है, बाकी सबको नुकसान ही होता है। कई बार ऐसा नुकसान होता है, कई बार बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है लोगों को कि उनको उनकी जीवन लीला, लीला भी समाप्त करना पड़ती है। तो laal kitab में, laal kitab के ज़रिए ऐसा आ, क्या हम उनके ग्रहों के आधार पर उनको बता सकते हैं कि इस व्यक्ति को शेयर करेगा तो उसको फलेगा, या ऐसे कौन से उपाय हैं कि वो उपाय करके उसमें जो है उनको सफलता हो, बहुत ज़्यादा उनको नुकसान ना हो?
देखिए अभिजीत जी, होता क्या है कि शेयर, सट्टा, उतार चढ़ाव, लाभ हानि, ये सारी जो स्थितियां हैं इंसान की बुद्धि के ऊपर डिपेंड करती है, उसके निर्णय शक्ति के ऊपर डिपेंड करती है। और उस निर्णय शक्ति में और उस बुद्धि में बुध देव का सबसे बड़ा समावेश होता है। जिन लोगों की जन्म कुंडली में बुध देव बहुत अच्छी स्थिति में पैदा होते हैं, बैठे होते हैं, तो उस बैठी अवस्था में वो निर्णय इंसान उस समय बहुत अच्छे ले लेता है। जैसे थोड़ी देर के लिए आपने कोई शेयर खरीदा, खरीदने तक ही सीमित नहीं है, उसका प्रॉफिट बना करके उस प्रॉफिट को आप घर लेके आ गए और वो आपके पास में डिपॉजिट हो गया, तब तो आपने उसकी कमाई करी। ऐसा नहीं आपने किसी भी चीज़ को खरीद लिया और उसको आप सोच लें कि आप इसमें प्रॉफिट में उतर गए। तो ये सारे निर्णय शक्ति के ऊपर आधारित होते हैं। तो बुध देव से बुद्धि देखी जाती है और राहु देव से विचार।
तो laal kitab में इन दोनों ग्रहों का बहुत महत्व है। यदि आपके बुध देव ठीक है तो आपकी निर्णय शक्ति ये रहेगी कि आप कोई भी निर्णय ऐसा लेंगे जिसमें आपको कमाई होगी और उस कमाई को आप प्रॉफिट को अर्न करके अपने घर पे लाएंगे। और विचार कि उस प्रॉफिट को जब आपने जनरेट किया या अपने पास में डिपॉजिट किया तो उस उसको कहाँ लगाना है, वो विचार भी आपका ठीक होना चाहिए। वो भी ठीक है तो ही आपकी पूंजी या कैपिटल बढ़ेगी, वरना हो सकता है आप किसी जगह से कमा के तो लेके आ गए लेकिन वो आपके पास रुका नहीं। और आज की वर्तमान स्थिति में मेरे पास में कई लोग आते हैं, गुरुजी हमारी कमाई बहुत अच्छी है, आंधी की तरह पैसा आता है और तूफान की तरह चला जाता है, रुकता नहीं है। उसका सबसे बड़ा कारण यही होता है कि आपके पास में पैसा आया लेकिन आप खुद भी चाह के उसको रोक नहीं पाए, आपने उसका इन्वेस्ट एक ऐसी जगह कर दिया जहाँ पे वो फिर धीरे धीरे लॉस की तरफ चला गया। तो ये आपको जन्म कुंडली में देखना बहुत ज़रूरी है कि आपकी स्थिति आपके लिए क्या प्रिफेर कर रही है।
तो अगर आप लोग भी शेयर मार्केट को करियर के रूप में चुनना चाहते हैं या इससे एक प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो सबसे पहले आचार्य जी से या आचार्य जी से मार्गदर्शन ले तो बहुत अच्छा है, या कोई ऐसे जानकार व्यक्ति से जिसको ज्योतिष का अच्छा नॉलेज हो, उस व्यक्ति से पहले संपर्क करें, उनसे जानकारी ले आपका बुध ग्रह किस पोजीशन में है, क्या आपको इसमें सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा जोखिम होता है। इस तरह के जोखिम उठाने के पहले इस तरह के जो है विद्वान लोगों से संपर्क कर अगर आप कोई कार्य करेंगे, सावधानी पूर्वक कार्य करेंगे तो आप होने वाले जोखिम से बच सकते हैं। एक चीज़ और देखी है आजकल जो है पशुओं पर क्रूरता जो है वो बड़े लोग बढ़ती जा रही है, बड़े लोग करते भी हैं क्रूरता। कई सारे लोग गाय को पहले नुकसान पहुंचाते थे, बाद में फिर जब वो परेशान होते हैं किसी ज्योतिष या किसी विद्वान के पास जाते हैं तो वो उनको बताता है कि आप गाय को चारा खिलाएं, आपको ये फ़ायदा होगा। स्ट्रीट डॉग्स जो होते हैं उनको श्वानों को लेकर आजकल जो है बड़ा सभी जगह माहौल बना हुआ है, श्वान नुकसान पहुंचा रहे हैं लोगों को, तो कई सारे लोग उन पर भी क्रूरता करते हैं। बाद में फिर जब कहीं जाते हैं वो पूछते हैं लोगों से तो उनको बताते हैं कि आप उनकी सेवा करो तो आपको जो है केतु अच्छा होगा, आपको उसके अच्छे फल मिलेंगे। तो पशुओं की जब क्रूरता कोई इंसान करता है तो कौन से ग्रह उसमें जो है प्रभावित होते हैं और किस तरह से उनसे बचा जा सकता है?
देखिए, अभी वर्तमान समय में जो इंसान की अवधारणाएं चल रही है वो ये है कि यदि घर में आपके भी सांप निकल जाएगा ना तो आप सबसे पहले उसको पीट पीट के मार दोगे।
कहीं आपको ऐसी स्थिति निर्मित हो जाए कि इसको पकड़ना पड़े तो पहले उसको मारोगे आप, कि इसको ख़त्म कर दें, बचाने का प्रयत्न नहीं करोगे। और जहाँ आपको दिखेगा कि काल सर्प दोष की पूजा कराना है तो वहाँ आप चांदी के सांप को बना के, चांदी के नाग नागिन के जोड़ों को बना के आप दान करोगे। ऐसा क्यों? कई बार देखा गया है कि लोग लकड़ियों से गाय को, बैल को पीट देते हैं, मुख पशु है वो, उनको पीटते हैं, भगा देते हैं। घर पे आया वो आपके किस रीजन से आपके घर पे खड़ा आपको नहीं पता है, आपने उसको लकड़ी मार के भगा दिया। और आप जाएंगे शिवलिंग के सामने जो नंदी बाबा है उनके कान में सोचेंगे कि कुछ बोल देंगे तो हमारी सारी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। घर में स्ट्रीट डॉग जैसा आपने बताया है, आप कभी उसको खिलाएंगे नहीं, वो होगा तो आप मौका पड़ा तो उसको मार के भगा देंगे, कभी उसको उसको इसकी परेशानी को नहीं समझेंगे कि वो क्यों आपके घर आया है। और यही कोई आपको ज्योतिष बोल देगा कि आपको भैरू बाबा के मंदिर जाना है और कुत्ते के बूथ को दूध पिलाना है या वहाँ पे बैठे हुए कुत्तों को दूध पिलाना, तो आप वो उपाय करेंगे। तो मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि जो ईश्वरीय शक्ति है जिसने कायनात बनाई है, इस धरती पे जितने भी प्राणी है ना, वो श्वास भी लेते हैं तो उसके बिना नहीं लेते, है ना। मैं सिर्फ आपसे इतना ही कहूँगा इस माध्यम से टीवी चैनल के कि इंसान सबसे पहले मुख पशुओं की सेवा करें, जहाँ तक हो सके उन्हें प्रताड़ित ना करें। और आप और हम जो मूर्ति हैं वो ऊपर वाले की बनी हुई मूर्ति है। नीचे वाले जिन लोगों ने जो मूर्तियां बनाई, मैं नहीं कहता कि उनकी पूजित करने से क्या होगा, लेकिन जो ऊपर वाले ने जो मूर्तियां बनाई ना, जो माता पिता के स्वरूप में है, जो गुरुओं के स्वरूप में है, जो अपने बड़ों के सम्मान करने के स्वरूप में हमें मिले हैं विरासत में, आप सिर्फ उनका ही सम्मान कर लो, उनको ही पूज लो, आपके सारे ग्रह पॉजिटिव होना शुरू हो जाएंगे। इसमें कोई दिक्कत नहीं कि आपको कोई कोई भी प्रकार की परेशानी आए, क्योंकि आपने ईश्वर के बने हुए बुत की पूजा कर ली, उसका सम्मान कर लिया, आप उसकी जितनी भी स्थितियां है उसमें आप शामिल हो गए। आपने कोई मुख पशु की सेवा कर ली, किसी असहाय की मदद कर दी ना, तो ये काउंटिंग हो गई आपकी कहीं ना कहीं, यदि आप समझते हैं तो। और ये आपके मन को, आपके मन को सबसे ज़्यादा संतोषप्रद स्थिति में पहुंचाएगा, ये आप महसूस करेंगे।
तो कहीं ना कहीं पशुओं पर भी जो क्रूरता हम करते हैं उससे भी जो है हम कई सारी परेशानियों में पड़ते हैं। उनको जितना हो सके उनकी सेवा करें, उनको जो है कभी इस तरह का उनको परेशान ना करें। आजकल एक चीज़ और देखने में आई है कि छोटे बच्चे हों चाहे बड़े हों, हर व्यक्ति एक ही बात बोलता है कि नज़र लग गई है, किसी की नज़र लग गई है, कुछ ऐसा हो गया है। तो ये नज़र दोष क्या होता है और इससे बचने के क्या उपाय होते हैं, क्या रास्ते होते हैं जिससे हम इनसे बच सकें?
देखिए, नज़र दोष जो होता है कि कभी भी कोई ऐसी उपलब्धि आपकी हो जाए जो समाज में आपको बढ़ा दे या आपका एक वर्चस्व बढ़ जाए या आपका शरीर बहुत अच्छा दिखने लग जाए, तो ये या प्रॉपर्टी आपकी बढ़ जाए या किसी भी प्रकार से, तो नज़र क्या होता है ना कि नेगेटिविटी जो होती है रिफ्लेक्ट करती है सामने वाले की, उसके कारण क्या होता है कि धीरे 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 आपकी पॉजिटिविटी कम होती है और वो नेगेटिविटी में बदलती जाती है, जिसके कारण आपके शरीर के ऊपर सबसे पहले इफेक्ट आता है। आपका शरीर धीरे धीरे ढलने लगता है, बीमारियां आपको ऐसा लगता है कि आपका शरीर बीमार हो गया है। जब कभी आपके साथ में या आपके बच्चों के साथ में ऐसी स्थिति बने तो उसका एक बहुत अच्छा विकल्प मैं आपको बताता हूँ जो आप कर सकते हैं। संध्या काल के समय करना आपको तीन शनिवार लगातार, ठीक है। आपको आपका बॉडी हाइट के हिसाब से एक काले रंग का धागा लेना है। आपका जो पूरा शरीर का मापदंड है उसके हिसाब से आपको जो हाइट है उसके हिसाब से आपको काले रंग का धागा लेना है। उस काले रंग के धागे को आपको नौ बार घड़ी करना है, नौ बढ़ता करना मतलब नौ बार उसको बेंड करके घड़ी करना है। उस घड़ी करने के बाद में वो धागा जितना भी बड़ा होगा उस धागे को सरसों के तेल में डिप करना है। सरसों के तेल में डिप करने के बाद में आपके सिर पे से 21 बार उसको उतारना है एंटी क्लॉक, ठीक है। उसको उतारने के बाद में आपका जो मुख्य द्वार है, ठीक है, उस मुख्य द्वार की चौखट पे आपको एक खी ठोक के या गाड़ के रखना है। उस चौखट के ऊपर उस धागे को आप लटका दें उस खील के ऊपर, ठीक है। उसके बाद में उसको आप माचिस की तीली से जला दें। जैसे जैसे वो जलती जाएगी आप देखेंगे कि खुद नेगेटिविटी की स्थिति आपकी कम होती जाएगी। और ऐसा आप लगातार तीन शनिवार करें, आपको खुद को इफेक्ट पता लगेगा कि क्या हो रहा है।
तो ये था नज़र दोष का उपाय, बड़ा ही सरल उपाय है। आप इसे तीन शनिवार करिए, निश्चित ही आपको इससे जो है बहुत फ़ायदा मिलेगा, बहुत लाभ होगा। और एक जो है ऐसी ऐसा विषय है ये कि इंसान जो है एक उम्र के बाद अपना जीवन साथी की तलाश करता है, उसको जीवन साथी तलाश होती है। अगर एक अच्छा जीवन साथी मिल जाए तो मनुष्य का जीवन जो है वो तर जाता है। पर आजकल देखने में आया है कि कोर्ट केसेस में शादियाँ चलती कम है और तलाक बड़ी जल्दी होते हैं। तो किस तरह से एक अच्छे जीवन साथी की पहचान हम करें, कैसे हम जो है एक अच्छा जीवन साथी ढूंढें, उसको लेकर क्या रहता है?
जी जी आपको एक बात बता देता हूँ कि यह प्रश्न मैंने कई लोगों से पूछा और उसका जवाब आज तक मुझे मिला भी नहीं।
मैंने जिन भी लोगों से पूछा है कि आपका जीवन साथी कौन है, मैं आ, आज आपसे ये प्रश्न पूछता हूँ, आप हमेशा मुझसे पूछते हैं। चलिए आप ये बताइए कि आप जीवन साथी किसको मानते हैं?
हमारी जो अर्धांगिनी है अभी तक तो वो थी, और उसके पहले जो है जीवन साथी के रूप में तो <laughs> हाँ।
दोस्त वगैरह है, कई लोग माता पिता को मानते हैं, ठीक है, यही जवाब मुझे
जी जी। जैसे ब्राह्मणों में जब हम ब्राह्मण हैं तो हमारा जो है जनेऊ कर्म जब होता है तो एक लकड़ी जिसको हम वो बोलते हैं उसको हमारा जो है जीवन साथी बनाया जाता है कि जब तक आपकी शादी नहीं होती है तब तक ये आपका जीवन साथी रहेगा।
हम्म, हाँ, हम्म। तो ये जितने भी जवाब हैं ये ठीक है, लोगों ने अपने अपने उद्देश्य से दिए हैं। सबसे बड़ा जो जीवन साथी होता है, जीवन साथी हम उसको कहते हैं जो जीवन के अंत तक आपके साथ रहे, है ना। आज तक कोई मेरे ख्याल से ऐसा इंसान नहीं है जिसका जीवन साथी, जिसको पति पत्नी कहते हैं, वो साथ में गए हों। बहुत कम रेयर होते हैं जिसमें दो चार आठ दिन आगे पीछे चले जाते हैं, है ना। ये तक भी हुआ कि कई लोग साथ में भी चले गए। वो जीवन साथी की भूमिका हो सकती है, लेकिन जीवन साथी मतलब जीवन के अंत तक जो आपके साथ रहता है वो एक ही चीज़ रहती है, वो है आपका शरीर। यानी कि आपको आपका शरीर सबसे ज़्यादा इस, इस जीवन में संभालना है। यदि आपने आपके शरीर की देखरेख करी है तो वो आपके अंत तक आपका साथ देगा। इसके अलावा आपका जीवन साथी कोई भी नहीं है। आप जिसको भी मानते हैं वो आगे पीछे कहीं ना कहीं हो जाएगा, लेकिन शरीर नहीं होगा। शरीर आपके जीवन के अंत तक है। अब इसको संभालना कैसे है? आज के वर्तमान युग में दिनचर्या बहुत फास्ट हो गई इंसान। मोबाइल चलाने में या मोबाइल को देखने में या जो भी है सोशल नेटवर्किंग के माध्यम जो भी हो गए हैं या जो अपन कहने की टाइम पास के माध्यम, उसमें इंसान अपना समय खराब कर लेता है। एक घंटे नियमित किसी प्रकार का व्यायाम, योगा या कोई ऐसी एक्टिविटी जो आपके शरीर को मेंटेन करे, ये आपको करना बहुत ज़रूरी है। यदि आप ये चाहते हैं कि आप अंतिम समय तक उस शरीर का लाभ ले सकें, वरना होगा तो कुछ भी नहीं। आपके पास में यदि धन दौलत है तो आपके बच्चे आपकी दवाई ला देंगे, आपकी पत्नी आपके पास में बैठ जाएगी आखिरी समय तक, लेकिन जो शारीरिक पीड़ा है ना, वो आपके साथ में कोई शेयर नहीं करेगा। वो वो शारीरिक पीड़ा आपको भोगना है। तो आप सबसे पहले समझें कि आप आपके जीवन साथी के लिए कितना समय दे रहे हैं, जो कि आपका शरीर है, और वो आपके अंत तक किस प्रकार आपके साथ चलेगा। ये दो बात आपने मूलभूत समझ ली तो आप समझ लो कि आप 95% सभी हालातों से निपट सकते हैं जीवन के।
वरना क्या होता है कि शरीर डैमेज हुआ इंसान का, तो सबसे पहले आदमी का जो माइंड है ना, वो काम करना बंद करता है, उसके विचार भटक जाते हैं, वो शारीरिक पीड़ा के कारण उसको सारी व्याधियां आने लगती शरीर में, कहीं मन नहीं लगेगा आपका। आपने देखा होगा बड़े बड़े पैसे वाले लोग जो है ना, शरीर से लाचार होकर इस दुनिया से चले गए। वो मैंने एक अभी जस्ट बहुत बड़े इन्वेस्टर थे शेयर के, राकेश झुनझुनवाला जी, उनका एक स्लोगन पड़ा कि मेरा सारा इन्वेस्टमेंट सही था, लेकिन मुझे एक जगह इन्वेस्ट करना था, वो मैं नहीं कर पाया, वो था शरीर, और वो लाचार होकर इस दुनिया से गए।
चार हज़ार करोड़ रुपए की नेटवर्थ थी और उनका जीवन में एक ही ख्वाहिश थी कि मैं मेरे मैं मेरे बच्चों को चौबीस साल का होते हुए देख सकूं।
क्यों चल सके बस।
सारी दुनिया खरीद सकते थे पर अपनी सेहत नहीं खरीद पाए।
सेहत नहीं खरीद पाया, वो आखिरी तक चल भी नहीं पाए, व्हील चेयर पे ही थे। व्हील व्हील चेयर उनकी लाखों रुपए की हो सकती, लेकिन पैर जो थे ना, वो करोड़ों रुपए के वो नहीं चला पाए उसको। इसलिए शरीर है आपका, इसकी कोई कीमत नहीं है। मैं आज आपसे कहूँगा कि आप एक नाखून मुझे तोड़ के दे दो तो आप कितनी भी दौलत ले लोगे तो नहीं दोगे उसको। जब इतना कीमती शरीर ऊपर वाले ने आपको दिया है ना, तो सिर्फ आप इसको संभाल लो, आपके सारे हालातों से आप निपट लोगे। हम देखते हैं कि कोई मजदूर गरीब होता है, वो शरीर से लाचार नहीं होता है, शरीर से ताकतवर रहता है, उसको खाने का भी आनंद आता है, उसको सोने का भी आनंद आता है, उसको हर चीज़ का उसको मज़ा है। बिस्तर उसके पास नहीं है, आपने उसको सड़क पर सुला दिया, लेकिन उसको जो नींद आएगी ना, वो चार गोली जो नींद की लेता उसको भी नहीं आती। उस नींद की कोई कीमत नहीं, उस भूख की कोई कीमत नहीं है जिसमें आप सूखी रोटी खा लो। तो ये सारा जो सिस्टम है आपका शरीर स्वस्थ होने के बाद ही होगा, वो शरीर के अंदर ही डेवलप होता है। ठीक है, तो आप जो है सिर्फ आपका निर्णय यही लें कि आप कम से कम शरीर को प्रतिदिन एक घंटा दें। वो एक घंटा कहीं से भी आप लॉस कर लें, कहीं से भी कम करें, उसकी कटौती कहीं भी करें, लेकिन उस एक घंटे में कटौती नहीं करना आप। ठीक है।
तो देखिए, एक अचूक, एक रोचक जानकारी आज हमें आचार्य जी के माध्यम से जानने को मिली है कि जीवन साथी, जिसे अभी तक हम अपने वाइफ को या हम अपने परिवारजन को या हम उनको जीवन साथी मानते थे, पर असली जीवन साथी हमारा शरीर, हमारी कदकाया होती है, जिसको संभालने की बहुत ज़रूरत है। आज की हमारी इस लाइफ में हम अपनी शरीर की तरफ ध्यान नहीं दे पाते हैं और हम कई सारी बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। अगर हम नित्य व्यायाम या जिस भी तरीके को हम अपना चाहें अपनाना चाहें वो तरीका अपनाएं और अपने शरीर पर ध्यान दें तो हम आने वाली बीमारियों से बच सकते हैं। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में फिर हाजिर होंगे आपके समक्ष और कुछ ऐसी ही रोचक जानकारियाँ लेकर आएंगे जो कि आपको आपका आपकी लाइफ को सरल बनाने में आपके बहुत काम आएगी। हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
जय माता।